What's up guys, welcome back to the channel. मैं हूं अभिषेक और आज हम लोग पढ़ेंगे height and distance की exercise 14। और exercise 14 के क्वेश्चन 6 तक के हम लोगों ने पिछली वीडियो में किए थे, तो आज हम लोग करने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर 7 से। तो यहाँ पर क्वेश्चन 7 कह रहा है a vertical tower stand on a horizontal plane and is surrounded by a vertical flag staff of height 6 meter at a point of the plane. The angle of the elevation of the bottom of the flag staff is 30 degree and that of the top of the flag staff is 60 degree. Find the height of the tower. Use root 3 equals to this and this. चलो ठीक है, क्वेश्चन ने क्या कहा है कि एक वर्टिकल टावर है हमारे पास, खड़ा है, ठीक है, कैसा, हॉरिजॉन्टल प्लेन पे, ठीक है। अब and is surrounded by a vertical flag staff, मतलब इसके ऊपर क्या है, फ्लैग स्टफ है ऑफ हाइट 6 सेंटीमीटर। तो क्वेश्चन ये कहा है कि भैया एक हमारे पास वर्टिकल टावर है और उस टावर के ऊपर हमारे पास फ्लैग लगा हुआ है और उस फ्लैग की जो हाइट है वो है 6 मीटर। फिर से समझो, आगे कह रहा है at a point on the plane the angle of the elevation of the bottom of the flag staff is 30, मतलब बॉटम है ना फ्लैग स्टेप का, वो कितना बन रहा है, 30 बन रहा है, ठीक है। And the top of the flag staff is 60। यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर 7 है, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 7 ने थोड़ा सा घुमा दिया आपको। एक फ्लैग वाला और आया था ना क्वेश्चन, वो क्वेश्चन था, अ, 5 वाला ना, तो 5 और 7 बिल्कुल एक जैसा ही है, बस थोड़ा सा डिफरेंस है। वो क्या डिफरेंस है, ओके, वो हम आपको, आपको बताएंगे आगे जब जैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। हमें फाइंड यहाँ पर क्या करना, हाइट फाइंड करनी है टावर की, बहुत सिंपल है। फिगर अभी बनाएंगे तो ये क्वेश्चन और क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन 7 का फिगर होगा वो बनेगा कुछ इस तरीके से। पहले तो हम बनाएंगे टावर, ठीक है, ये टावर है हमारे पास। अब इस टावर से हमारे पास मान लेते हैं एक पॉइंट यहाँ पर है, ठीक है, ये पॉइंट है, इसकी डिस्टेंस हमें पता नहीं है तो इसको हम लोग लेट कर लेंगे कुछ। इस पॉइंट से हमारा एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है, कहाँ पर बन रहा है, जो हमारे पास क्या दिया हुआ था, फ्लैग के बॉटम से। तो फ्लैग का बॉटम क्या हुआ, यहाँ तक देखो हमारा टावर हो गया, यहाँ पर ये हमारा फ्लैग हो गया ऊपर का। इस फ्लैग का बॉटम कहाँ पर आएगा, इस पॉइंट में आएगा ना, तो यहाँ पर एंगल ऑफ एलिवेशन जो ये हमारा बन रहा है ये कितना बनेगा, 30 डिग्री का। क्लियर है। अब क्वेश्चन ने ये कहा था कि इसी पॉइंट से हमारा एंगल ऑफ एलिवेशन जो बन रहा है वो, अ, फ्लैग के टॉप से बन रहा है, तो यहाँ पर करते हैं फ्लैग का टॉप ये है। अब इसका जो एंगल होगा वो होगा हमारा 60 डिग्री का, ठीक है। अब इस केस में ना, इसको चलो पहले नेमिंग करते हैं, ए बी और सी, ठीक है, ये सी हो गया, इसको डी बोल दिया। इस केस में हमें बेस क्या है कुछ पता नहीं, मतलब इसके बीच की जो डिस्टेंस है ये भी नहीं पता है। बट यहाँ पर जो क्वेश्चन 7 है इसने फाइंड करने के लिए कहा है इस पूरे की पूरी हाइट। हाइट फाइंड करने के लिए क्या दिया हमें, यहाँ पर ये कितने डिस्टेंस में खड़ा है ये भी नहीं पता, सिर्फ हमें पता क्या है इसका एंगल, और हमें ये पता है कि हमारे पास जो सी डी है, मतलब जो फ्लैग की हाइट है वो कितनी है, यहाँ पर एक मिनट देख लेते हैं, इसकी जो हाइट है वो 6 मीटर है, मतलब सी डी हमें 6 मीटर पता है मगर ये नहीं पता। तो हम एक काम करेंगे कि इसको मान लेते हैं एक्स, ठीक है, और इसको लेट कर लेते हैं वाई, तो इस पूरी की डिस्टेंस क्या हो जाएगी, वाई प्लस 6 हो जाएगी।
ये हो जाएगी इसकी डिस्टेंस, है ना। तो अब हम क्या करेंगे, इसको करते हैं सॉल्व। तो उसके लिए हम लोग सबसे पहले लेंगे ये वाला ट्रायंगल ए बी सी वाला। कौन सा लेंगे, ए बी सी का ट्रायंगल ले लेते हैं। तो यहाँ लिखा in triangle, in triangle A, यहाँ कर दिया बी और ये सी। हमने सबसे पहले यहाँ पर लेट क्या किया था, लेट कर लिया है हमने, लेट हमने लेट किया है ए बी जो कि है एक्स, ए बी कर दिया हमने एक्स, और हमने यहाँ पर लेट कर लिया है B C, B C equals to Y, ये लेट किया, ठीक है। अब हमने लिया angle A, sorry triangle A B C, ये वाला ट्रायंगल लिया। हमने देखा ये 90 है, इसके सामने वाली हाइपोटेनस, तो ये हमारी बेस, तो ये हमारी परपेंडिकुलर। अब हमें परपेंडिकुलर और बेस का रिलेशन बनाना है, तो यहाँ पर हमारे पास परपेंडिकुलर और बेस का रिलेशन कब बनता है, जब होता है हमारे पास टेन थीटा। तो यहाँ पर कर दिया हमने टेन थीटा कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पर P हमारे पास कौन सी साइड है, सी बी वाली साइड है, और B हमारे पास ए बी वाली साइड है। जो सी बी है, सी बी बोलो या फिर बी सी बोलो एक बात है, वो क्या है हमारे पास वाई, हमने लेट किया है। और जो हमारे पास ए बी है उसको हमने क्या लेट किया है, उसको लेट किया हमने एक्स। क्लियर है। अब आ जाओ यहाँ पर टेन थीटा है, थीटा की जगह पर हम लोग क्या लिखेंगे, थर्टी डिग्री। तो यहाँ कर दिया हमने टेन, टेन, ये हो गया हमारे पास थर्टी और इक्वल्स टू यहाँ पर आ जाओ वाई, ओके, और डिवाइड में आ गया हमारे पास एक्स। टेन थर्टी की वैल्यू भाई साहब होती है वन बाई रूट थ्री होती है, तो यहाँ लिख दिया one by root three equals to Y upon X कर दिया। अब क्या करो, क्रॉस मल्टीप्लाई, एक्स का इसमें मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पर एक्स हो गया और यहाँ पर आ गया हमारे पास रूट थ्री वाई आ गई, ठीक है। तो हमें यहाँ पर एक्स की वैल्यू क्या मिली है, रूट थ्री वाई मिला है, ठीक है। तो ये हमें एक्स की वैल्यू क्या मिली, रूट थ्री वाई, क्लियर है। इसको बोल देते हैं ये हमारी पहली इक्वेशन है, ठीक है। अब हमने इस वाले एंगल को लिया, सॉरी ट्रायंगल को लिया। अब हम क्या करेंगे, इस पूरे ट्रायंगल को लेंगे ए बी डी वाले को, ठीक है। तो यहाँ लिखा in triangle A B D, in triangle A B और यहाँ कर दिया डी, ठीक है। ये वाला ट्रायंगल लेंगे। अब इस ट्रायंगल में देखो क्या हमें करना है, हम लोग फिर से यहाँ पर बेस और परपेंडिकुलर ले लेंगे। बेस और क्या लेंगे, परपेंडिकुलर। तो हमने यहाँ लिखा बेस, सॉरी परपेंडिकुलर और बेस, ये कब बनेगा, टेन थीटा पे बनेगा। अब इस बार जो थीटा है वो हमारा क्या है, 60 डिग्री का, क्योंकि ये पूरे वाले ट्रायंगल की एंगल की, सॉरी ट्रायंगल की बात कर रहे हैं, तो ट्रायंगल का जो एंगल है हमारा क्या है, 60 है। तो यहाँ पर लिखेंगे 60। तो ये हो गया हमारे पास 10, यहाँ पर हो गया हमारे पास 60 इक्वल्स टू पी। पी हमारे पास क्या है, P P P perpendicular, perpendicular जो है उसकी साइड हम लिखेंगे बी डी, ठीक है। बी डी अपॉन हमने कर दिया बेस जो कि है ए बी। अब जो बी डी है वो क्या है, वाई प्लस एक्स। देखो कैसे बी डी हमारे पास क्या ये पूरी है, इस पूरी की जो डिस्टेंस क्या होगी, वाई प्लस एक्स। इसको और इसको ऐड कर देंगे तो पूरी मिल जाएगी, तो वाई प्लस एक्स हो गई। और ए बी तो हमें पता है क्या है, एक्स है, तो यहाँ पर हमने क्या कर दिया, एक्स कर दिया, ठीक है। अब टेन सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है, रूट थ्री होती है, तो यहाँ लिखा root three equals to Y और यहाँ पर प्लस कर दिया सिक्स, डिवाइड में आ जाएंगे तो यहाँ पर x है, ठीक है, यहाँ पर क्या x है। अब इस x की वैल्यू हमने क्या निकाली थी, रूट थ्री वाई निकाली थी, तो हमने यहाँ लिख दिया रूट थ्री और यहाँ कर दिया हमने y कर दिया। इतनी बात क्लियर हो गई। अब हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर रूट थ्री है, ठीक है। अब हम लोग रूट थ्री को कुछ कर सकते हैं, बिल्कुल, ये रूट थ्री डिवाइड में है, इधर चला जाएगा तो मल्टीप्लाई में हो जाएगा, तो यहाँ पर हमारे पास क्या आ जाएगा, root three into root three और यहाँ पर आ गया y equals to y plus six. अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा थ्री वाई और यहाँ पर आ गया हमारे पास y प्लस सिक्स कर दिया हमने। ये y हमारा प्लस का इधर चला जाएगा माइनस का, three y minus y equals to हो गया सिक्स और यहाँ हो गया two y equals to six और यहाँ पर आ गया y इक्वल्स टू थ्री। तो y की वैल्यू हमें क्या मिली है, यहाँ पर थ्री मिल गई। क्या मिल गया हमारे पास, थ्री मिल गया, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर सेवन में y कितना है, चलो यहाँ पर आ जाओ, ये है y, ठीक है। अब क्वेश्चन में हमें क्या पूछा गया था, find the height of the tower, तो यही तो हमारा टावर था, है ना, सी से लेकर बी, यही तो हमें फाइंड करना था और इसी को हमने लेट क्या किया था y, तो ये हमें मिल गया है जो कि है कितना, यहाँ पे लिख देते हैं, इधर ही लिख देते हैं, height of tower, height of tower is tower कितना मिला है भाई साहब, थ्री, और ये मीटर में हो जाएगा और यही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टेन का हमारा आंसर, ठीक है। कितना सिंपल है, है ना, सॉरी क्वेश्चन नंबर सेवन का हमारा आंसर कितना सिंपल है ना। अब इसी तरह करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को। Question eight, a statue 1.4 metre tall stand on the top of the pedestal. देखो यहाँ पर जो क्वेश्चन है ना, सारे क्वेश्चन एक जैसे ही है, मोस्टली सारे क्वेश्चन एक जैसे हैं, बट या फिर आप क्वेश्चन ये बोल देगा कि भैया टावर के ऊपर कुछ खड़ा है, या फिर बोल देगा भैया पतली सी डंडी है उसके ऊपर कुछ खड़ा है, या फिर बोल देगा कि भैया टावर के ऊपर एक झंडा है या फिर कुछ है, या फिर इस तरह से क्वेश्चन करेगा, बस घुमा फिरा देगा और उस पूरे क्वेश्चन, सारे क्वेश्चन एक जैसे ही होंगे। तो इसको भी देख लो, यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है एट वाला, अभी तक जितने भी क्वेश्चन किए हैं सारे क्वेश्चन एक जैसे थे, बस नंबर चेंज होगा, हाइट और डिस्टेंस की नंबर चेंज होंगे और कुछ भी नहीं। अब जो क्वेश्चन एट है ये कह रहा है statue one point forty six, sorry four six metre tall, ठीक है, एक स्टैचू है जिसकी हाइट दे दी गई इतने, कह रहा है stand on the top of the pedestal, मतलब पेडिस्टल के ऊपर खड़ा हुआ है। पेडिस्टल मतलब क्या होता है, जैसे कभी आपने स्टैचू देखा होगा वो किसी बेस के ऊपर खड़ा होता है ना, कुछ ना कुछ होता है उसके ऊपर खड़ा होता है, उसी को हम लोग पेडिस्टल बोलते हैं, ठीक है। अगर आप ऐसे काम चलाओ भाषा में बोल सकते हो तो एक, अ, कुर्सी टाइप की समझ लो या फिर मेज़ समझ लो कि जिस चीज़ के ऊपर खड़ा होता है, ठीक है। वैसे ये सूट नहीं करेगा पेडिस्टल पे, मगर आप इस तरह से समझ सकते हो, ठीक है। बेस के ऊपर हमारी क्या खड़ा हुआ है, पेडिस्टल, सॉरी स्टैचू खड़ा हुआ है, ठीक है। अब आगे कह रहा है from a point on the ground, ठीक है, the angle of elevation of the top, देखो यहाँ पर एंगल ऑफ एलिवेशन की बात कर रही है, of the top of the statue is 60 degree, angle of elevation of the top of the statue is 60 degree and from the same point the angle of elevation of the top of the pedestal is 45 degree, find the height of the pedestal.
हमें क्या करना है, हमें फाइंड करना है हाइट किसी पेडिस्टल की। और यहाँ पर क्या कह रहा है, top of the pedestal is 45 degree. जो हमारे एंगल बन रहा है ना, एंगल ऑफ एलिवेशन, वो 60 डिग्री का बन रहा है और यहाँ पर बन रहा है 45 डिग्री का। हमें सिर्फ हाइट यहाँ पर फाइंड करनी है पेडिस्टल की। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, जैसे क्वेश्चन नंबर 8 किया था बिल्कुल वही यहीं पर है, बस इसमें थोड़ा सा स्टेटमेंट चेंज कर दिया है। अब सॉल्व कैसे करेंगे और फिगर कैसे बनाएंगे उसको देखते हैं। अब यहाँ पर जो क्वेश्चन 8 है ना, इसको ध्यान से देखो, इसका फिगर पहले बनाओ। तो यहाँ पर पहले हम लोग बनाते हैं पेडिस्टल, ठीक है। तो यहाँ पर पेडिस्टल क्या होता है आप गूगल कर लोगे समझ में आ जाएगा। बेस होता है, जैसे किसी चीज़ के ऊपर, अ, नीचे कुछ रखा जाता है ना, नीचे जैसे कुछ होता है उसके ऊपर कुछ रखा जाता है, स्टैचू के नीचे पेडिस्टल एक बेस बनाया जाता है जिसके ऊपर स्टैचू खड़ा हो, उसी को हम लोग पेडिस्टल बोलते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास ये है पेडिस्टल, ठीक है। अब यहाँ से ना कितनी दूर है यहाँ पर देख लेते हैं, यहाँ से डिस्टेंस तो पता ही नहीं है, कोई एक पॉइंट बना लेते हैं यहाँ पर, ये हमारे पास एक पॉइंट है, ठीक है। यहाँ से बनेगा हमारा एंगल ऑफ एलिवेशन। अब यहाँ से जो हमारा एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है वो कितना बन रहा है, पहले अब पेडिस्टल के टॉप में बन रहा है हमारे पास 45 डिग्री वाला, ठीक है, ये लिख दिया हमने। अब इसके ऊपर क्या है हमारे पास, स्टैचू है, ये मान लो हमारी स्टैचू है कोई, ये स्टैचू बन गया कोई, ठीक है, किसी का स्टैचू है। अब इसको हमने यहाँ पर मिलाया और फिर यहाँ पर जो एंगल ऑफ एलिवेशन हमारा बन रहा है वो बन रहा है 60 डिग्री का, ठीक है, ये हो गया 60 डिग्री पूरा, यहाँ से लेकर यहाँ तक 60 डिग्री हो गया, गॉट इट। तो स्टैचू की जो हाइट है वो हमें गिवन है जो कि है 1.46 है। अब इसकी हम लोग नेमिंग करते हैं, इसको नेम बोलते हैं ए है, इसको बी कर दिया, इसको हमने सी कर दिया और इसको हमने कर दिया डी। ये हो गया हमारे पास। अब हम लोग क्या करते हैं कि देखो ना हमें ये पता है ना हमें ये पता है, तो इसको हम लोग लेट कर लेते हैं एक्स और हम लोग इसको लेट कर लेते हैं वाई, ठीक है, इतनी बात क्लियर है। अब क्वेश्चन ने क्या कहा था, find the height of pedestal, मतलब हमें इसकी हाइट फाइंड करनी है, ठीक है, क्या फाइंड करना है हमें, इसकी हाइट करनी है फाइंड। अब कैसे फाइंड करेंगे, देखो सबसे पहले क्या करेंगे कि हम लोग ले लेंगे ए बी सी, ये वाला ट्रायंगल लेंगे, बिल्कुल वैसे ही करेंगे जैसे हम लोगों ने सारे क्वेश्चन किया है। यहाँ पर हम लेट लिख देते हैं, हमने क्या लेट किया है, लेट किया हमने जो ए बी है वो एक्स है और जो हमारे पास सी बी है या फिर बी सी बोलो वो है हमारे पास वाई है, ठीक है, ये हमने लेट किया हुआ है। इतनी बात क्लियर हो गई। अब आगे आ जाओ, ओके, अब हम लोग क्या करने वाले हैं, ट्रायंगल लेने वाले हैं। तो यहाँ लिखा है in triangle A B C, A B C, ये ट्रायंगल ले लिया। अब इस ट्रायंगल में हमें क्या करना है, हमें यहाँ पर चाहिए ये चीज़, ठीक है, इसका और इसका हमने क्या रिलेशन बनाया, तो यहाँ पर हमें मिल गया, देखो ये 90 परपेंडिकुलर, ओ सॉरी हाइपोटेनस, ये हो गई हमारी बेस, ठीक है, और ये हो गई हमारे पास ओके परपेंडिकुलर। परपेंडिकुलर और बेस का हम लोग क्या बनाएंगे, रिलेशन बनाएंगे। तो ये परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ये रिलेशन कब होगा, ये टेन थीटा के फॉर्मूले में आता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो tan theta equals to P upon B कर दिया। पी हमारे पास क्या है, बी सी है, ठीक है, और यहाँ पर ए सी लिख दिया। देखो पी अपॉन बी लिखना जरूरी नहीं, आप डायरेक्ट ये लिख सकते हो बी सी अपॉन ए सी, कोई भी दिक्कत नहीं, ठीक है। अब टेन थीटा, थीटा की वैल्यू क्या लिखेंगे, 45, तो यहाँ लिख दिया टेन फोर्टी फाइव कर दिया। अब बी सी हमें पता है कितना है, y है, ए सी हमें पता है कितना है, x है, तो यहाँ पर हमने x कर दिया। टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू भाई साहब क्या होती है, वन होती है, चलो वन कर दिया, equals to y upon x किया, x इधर चला जाएगा तो x इक्वल्स टू हमने क्या कर दिया, y कर दिया, ठीक है। और ये हो गया हमारे पास पहली इक्वेशन। क्या हो गया हमारे पास पहली इक्वेशन। अभी हमने क्या किया था, ये पूरा ट्रायंगल लिया था, ठीक है, छोटा वाला ए बी सी वाला। अब हम लोग क्या करेंगे, ए बी डी वाला ट्रायंगल लेंगे, पूरा वाला। तो यहाँ लिखा in triangle A B D, in triangle, यहाँ कर दिया ए, ये हो गया बी, ये हो गया डी, ठीक है। ये लिखा हमने in triangle A B D कर दिया। अब हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ पर ना एक काम करो, इस पूरी हाइट, इस पूरे की हाइट निकालेंगे तो क्या मिलेगी हमें, y प्लस वन पॉइंट फोर सिक्स मिलेगी, क्योंकि इसको और इसको जब ऐड करेंगे तभी पूरी की हाइट मिलेगी ना। तो हम यहाँ पर लिखेंगे ये। अब अगर हम लोग इसकी बात करते हैं इस वाले की, और ये मानते हैं ये 90 है, तो इस 90 के सामने ये वाली साइड क्या होगी हमारी, हाइपोटेनस, तो ये हमारी बेस हो गई, ये परपेंडिकुलर होगी, तो परपेंडिकुलर और बेस का रिलेशन बनाओ तो कौन सा फॉर्मूला लगेगा यहाँ पर, टेन वाला। तो यहाँ लिखा हमने tan theta equals to P upon B. P हमारे पास इस समय क्या है, बी डी है, बी डी बोलो या फिर डी बी बोलो एक ही बात है, और बी हमारे पास ए बी। अब जो बी डी है वो कितना है हमारे पास, y plus one point four six है, और हमारे पास जो बी है बेस वो क्या है, x है। टेन थीटा, थीटा की जगह पे हम क्या लिख देते हैं, थीटा की जगह पे हम लिखते हैं सिक्सटी, क्योंकि सिक्सटी था ना हमारे पास एंगल, सिक्सटी लिख दिया। इक्वल्स टू यहाँ कर दिया हमने y plus one point four six upon कर दिया x। अब टेन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू बताओ, टेन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू क्या होती है, ओके टेन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू हो जाएगी यहाँ पर रूट थ्री, रूट थ्री हो जाएगी। ये x डिवाइड में इधर चला जाएगा मल्टीप्लाई में, इक्वल्स टू कर दिया y प्लस वन पॉइंट हमने कर दिया फोर सिक्स कर दिया, ठीक है। अब हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर root three x equals to y plus one point four six है, हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर, हम्म हम्म यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, रूट थ्री है, यहाँ पर x है, और हमने क्या किया कि ये जो x है ना इसकी वैल्यू क्या थी हमारे पास, y थी, तो x की जगह पे हम y पुट करेंगे, इस जगह पे y पुट करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास रूट थ्री, ये हो गया y, ये हमारे पास क्या है, प्लस का y है, है ना। ओके, इधर ले आएंगे तो ये माइनस वाई हो जाएगा, इक्वल्स टू हो गया हमारे पास वन पॉइंट फोर सिक्स हो गया। अब इन दोनों को सॉल्व करते हैं तो क्या करते हैं, y को कॉमन ले लेते हैं, तो यहाँ पर आ जाएगा root three minus one equals to one point four six हो गया। अब यहाँ पर है root three minus one, root three की वैल्यू क्या होती है, यहाँ लिख दिया हमने, okay one point seven three two three लिख देते हैं, वन कर दिया, इक्वल्स टू हो गया वन पॉइंट फोर सिक्स। अब इसके आगे वाला हम यहाँ सॉल्व करेंगे तो इन दोनों को सॉल्व करो तो y इंटू आ जाएगा हमारे पास क्या, पॉइंट सेवन थ्री, और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास वन पॉइंट फोर सिक्स। अब यहाँ पर पॉइंट सेवन थ्री मल्टीप्लाई में इधर चला जाएगा डिवाइड में, तो यहाँ पर आ गया वन पॉइंट फोर सिक्स और डिवाइड में सेवेंटी थ्री, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, थ्री टू ज़ा सिक्स, तो यहाँ पर आ गया हमारे पास टू, तो y इक्वल्स टू आ गया हमारे पास टू मीटर। Y क्या था हमारे पास, ये हाइट थी, किसकी हाइट थी, ये हाइट थी टॉवर की, ठीक है। Height of the tower is, यहाँ लिख देते हैं हाइट ऑफ टॉवर, ठीक है, टॉवर ही तो था ना, नहीं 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 टॉवर नहीं था, टॉवर नहीं था, क्या था, ओके ये था पेडिस्टल, सॉरी था पेडिस्टल, ठीक है, पेडिस्टल इक्वल्स टू है टू मीटर, तो ये हो गया टू, और ये हो गया क्वेश्चन नंबर एट का हमारा आंसर, ठीक है। हमें यही फाइंड करना था, कितना सिंपल है, हो गया। देखो बहुत ईजी है, आपको बस फिगर पे ध्यान देना है और आंसर तो खुद चल के आ जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर एट हो गया। अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन में। वेल, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन में। तो क्वेश्चन नाइन कह रहा था angle of elevation of the top of unfinished tower at a distance of 75 metre from its base is 30 degree. तो यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर नाइन है ना, ये कह रहा है कि एक हमारे पास टावर है जो कि अनफिनिश्ड है, ठीक है। अब उस टावर से 75 मीटर दूर पे हमारे पास जो पॉइंट है, उस पॉइंट पे बन रहा है हमारे पास क्या, एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है, जो कि है थर्टी डिग्री का, ठीक है। आगे आओ, आगे कह रहा है how much higher must have tower be raised so that the angle of elevation of its top to the same point may be sixty, ठीक है। मतलब ये कह रहा है कि ये टावर कितना और ऊपर बन जाएगा, जब ऊपर बन जाएगा तब वहां से एंगल ऑफ एलिवेशन हमारा 60 डिग्री का होगा, कितना ऊपर जाएगा, मतलब हाइट पूछी जा रही है। ये बात समझ में आ रही नहीं आई? अभी फिगर बनाते हैं तो तुरंत समझ में आए। तो यहाँ पर ना सबसे पहले इस क्वेश्चन का फिगर देखो। देखो एक हमारे पास टावर है, मान लो ये हमारा टावर है, ठीक है। अब इस टावर से 75 मीटर दूर, 75 मीटर दूर हम इतना ले लेते हैं, ठीक है। इस पॉइंट में एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है, ठीक है, जो कि है हमारे पास कितना 30 डिग्री का। ये तो साफ क्लियर समझ में आ गया होगा, 75 डिग्री का, सॉरी 75 मीटर का, मीटर से हमारे पास इस पॉइंट में एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है, ठीक है। अब क्वेश्चन ने ये कहा है कि अगर हमारे पास एंगल ऑफ एलिवेशन 60 डिग्री का बन रहा है तो ये बताओ, देखो ये अनफिनिश्ड टावर है, इसको थोड़ा सा और हमने अपने हिसाब से ऊपर बढ़ा दिया, ठीक है। यहाँ पर हमने एक और एंगल ऑफ एलिवेशन बनाया जो कि है 60 डिग्री का। अभी इसको समझना, क्वेश्चन ये कहा है कि बताओ कि इस टावर की हाइट कितनी और ऊपर हो जाएगी ताकि हमारे पास जो ये एंगल ऑफ एलिवेशन है वो 60 डिग्री का बनेगा। तो मतलब बेसिकली यहाँ पर हाइट पूछी गई है इसकी, ठीक है।
ये बात समझ में आ गई। फिर से समझो, क्वेश्चन ने ये कहा है कि एक हमारे पास अनफिनिश्ड टावर है, मतलब आधा बना हुआ टावर है, ठीक है, थोड़ा बना हुआ, थोड़ा बाकी, ऐसा कुछ। तो ये हमारा टावर है। इस टावर से 75 मीटर दूर एक पॉइंट है, जिस पॉइंट में हमारा एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है, जो कि है 30 डिग्री का, ये वाला, ठीक है। अब क्वेश्चन ने ये पूछा है कि अगर हम इस टावर को कितना और ऊपर बढ़ा दें, मतलब इसकी लेंथ और कितनी बड़ी कर दें ताकि हमारे पास जो एंगल ऑफ एलिवेशन बने वो 60 डिग्री का बने। तो बेसिकली बात समझ में आई, क्वेश्चन ने क्या पूछा है, ये पूछा है इसकी हाइट, ठीक है। इसकी नेमिंग कर दो ए, ठीक है, ओके। चलो इस बार हम यहाँ से करते हैं, ये हो गया ए, इसको बोल दिया हमने बी, इसको बोल दिया सी और इसको बोल दिया हमने डी, ठीक है। कैसे भी कर दो, नेमिंग आपकी मर्जी है। तो ये हो गया हमारे पास A B C D, clear इतनी बात। अब हमें क्या करना है, हमें इसकी हाइट पता करनी है। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले एंगल लेंगे। कौन सा एंगल ले लेते हैं यहाँ पर, हम यहाँ पर एंगल लेते हैं, सॉरी ट्रायंगल लेंगे यहाँ पर A B C, A B C नहीं लेंगे, बी डी सी लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे लिख दिया हमने बी, ये हो गया सी, यहाँ पर डी कर दिया हमने, ये वाला ट्रायंगल ले लिया, ठीक है, इन ट्रायंगल बी सी डी। अब इसमें देखो हमें क्या पता है, हमें यहाँ पर क्या पता हुआ है, बेस पता है और यहाँ पर परपेंडिकुलर हमें फाइंड करना है, ठीक है। अब परपेंडिकुलर क्यों फाइंड करना है, तो देखो हम क्या करेंगे, पहले इतना पार्ट फाइंड करेंगे, फिर उसके बाद हम ये फाइंड करेंगे। तो हम लोग अभी ये फाइंड करेंगे, तो बी सी, बी सी हमें फाइंड करना है। तो यहाँ पर देखो ये बेस हो गया, ये 90 डिग्री है, राइट एंगल ट्रायंगल से ये 90 डिग्री। अब इसके सामने ये हाइपोटेनस, ये हमारे पास हो गया बेस और ये हो गया परपेंडिकुलर। परपेंडिकुलर और बेस का रिलेशन बनाओ, कब बनता है, टेन थीटा पे। तो यहाँ पर लिख दिया टेन थीटा इक्वल्स टू हो गया पी अपॉन बी, ये फॉर्मूला होता है। पी हमारे पास क्या है, बी सी है, और बी हमारे पास क्या है, डी सी है, बी सी अपॉन डी सी है। अब इसको देखो, यहाँ पर लिखा हमने टेन थीटा, थीटा की जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ पर लिखेंगे थर्टी डिग्री, क्योंकि इस एंगल की बात कर रहे हैं, इस वाले की, छोटे वाले की। अब यहाँ पर आ जाओ, बी सी हमारे पास क्या है, बी सी हमें कुछ भी पता नहीं है, तो बी सी की जगह पे हम लोग क्या लेट कर सकते हैं, एच मान लेते हैं। ये जो ये बी सी है हमारा क्या है, एच है, ठीक है। तो हमने यहाँ पर एच कर दिया। अब डी सी हमें पता है कितना है, सेवेंटी फाइव है, लिख दिया। और टेन थर्टी कितना होता है, टेन थर्टी होता है वन बाई रूट थ्री, तो यहाँ लिख दिया हमने वन बाई रूट थ्री कर दिया, equals to H upon seventy five कर देते हैं। और ये सेवेंटी फाइव है, ये डिवाइड में इधर चला जाएगा मल्टीप्लाई में, तो सेवेंटी फाइव अपॉन यहाँ पर आ गया हमारे पास रूट थ्री आ गया, ठीक है। रूट थ्री इक्वल्स टू हमारे पास आ गया एच। आप चाहो तो इसको यहीं पे सॉल्व कर लो या फिर इसको ऐसे ही यहाँ पर रोक दो, ठीक है। सॉल्व अगर करना है तो आप क्या करना कि रूट थ्री का ऊपर भी मल्टीप्लाई कर देना, रूट थ्री का नीचे भी मल्टीप्लाई कर देना, तो सॉल्व हो जाएगा। मगर हम क्या करते हैं, इसको यहीं पर रोक देते हैं, ठीक है। चलो, तो हमें एच क्या मिला, सेवेंटी फाइव बाई रूट थ्री मिल गया, क्लियर। अब हम क्या करते हैं कि यहाँ पर आते हैं, इस पूरे वाले ट्रायंगल को ले लेते हैं, ए डी सी को ले लेते हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ पर लिखा इन ट्रायंगल ए डी सी, इसी के बगल में ले लेते हैं।
यहाँ लिखा इन ट्रायंगल ए डी सी, ये वाला हमने ट्रायंगल लिया। अब इस ट्रायंगल में देखो हमें क्या चाहिए, हमें ये पूरी डिस्टेंस चाहिए होगी, ठीक है, ये पूरी हाइट हमें चाहिए। कैसे निकलेगी, यहाँ पर इसको पता ही क्या है, नहीं पता ना, इसको लेट कर लो ये एक्स है, और अगर ये पूरी हमें चाहिए तो हमें क्या करना पड़ेगा, एक्स प्लस एच करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, एक्स प्लस एच करना पड़ेगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे, ओके, हमें ये पता है, हमें ये फाइंड करना है, तो हम लोग यहाँ पर फिर से रिलेशन बनाएंगे तो यहाँ पर टेन थीटा का बनेगा और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास ए सी अपॉन डी सी, ठीक है। अब टेन थीटा है, थीटा की जगह पे हम लोग लिखेंगे सिक्सटी, क्योंकि सिक्सटी बताया गया क्वेश्चन में, यहाँ पर सिक्सटी कर दिया। अब जो ए सी है हमारे पास वो क्या है, एक्स प्लस एच है, और जो डी सी है वो क्या है, सेवेंटी फाइव है, ठीक है। अब टेन सिक्सटी है, टेन सिक्सटी की वैल्यू बताओ क्या होती है, रूट थ्री होती है, रूट थ्री लिख दिया। अब यहाँ पर सेवेंटी फाइव है हमारे पास, मल्टी सॉरी डिवाइड में इधर आ जाएगा मल्टीप्लाई में, और यहाँ पर आ गया हमारे पास एक्स प्लस एच आ गया, ठीक है। अब एक्स प्लस एच आया, एच की वैल्यू हमारे पास ये है, तो हमने यहाँ लिखा रूट थ्री इंटू लिखा हमने सेवेंटी फाइव इक्वल्स टू कर दिया एक्स प्लस एच है, एच की जगह पे लिख दिया हमने सेवेंटी फाइव और यहाँ कर दिया माइनस में रूट थ्री, ओ सॉरी डिवाइड में रूट थ्री, ठीक है। और इसका हम लोग मल्टीप्लाई कर देते हैं तो यहाँ पर सेवेंटी फाइव रूट थ्री हो जाएगा। अब ये देखो प्लस का इधर आ जाएगा माइनस का, तो सेवेंटी फाइव बाई रूट थ्री आ गया, इक्वल्स टू यहाँ पर हो गया हमारे पास एक्स। इन दोनों में हम सेवेंटी फाइव को कॉमन ले लेते हैं, तो यहाँ पर आ जाएगा रूट थ्री और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास वन बाई रूट थ्री आ जाएगा, ठीक है। इक्वल्स टू हमने कर दिया एक्स। अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पर सेवेंटी फाइव लिखा हुआ है, इसको ऐसे ही लिखा रहने दो। अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर one root three into root three क्या हो जाएगा, थ्री, थ्री माइनस वन आ जाएगा टू, तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस का, हाँ, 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 मल्टीप्लाई आएगा यहाँ पर, ओके मल्टीप्लाई आएगा, यहाँ पर आएगा टू बाई रूट थ्री आ जाएगा, हम्म, और यहाँ पर आ गया हमारे पास एक्स। अब सेवेंटी फाइव इंटू टू करो तो वन फिफ्टी, ओके, और यहाँ पर रूट थ्री है, इक्वल्स टू हमने कर दिया एक्स। अब रूट थ्री की वैल्यू हमें पता है क्या है, वन पॉइंट सेवन थ्री टू है, तो यहाँ लिख दिया वन फिफ्टी और डिवाइड में कर दिया one point seven three two equals to कर दिया हमने एक्स, और इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, कैंसिल करेंगे तो हमें यहाँ पर क्या मिलेगा, एट्टी सिक्स, यहाँ लिख देते हैं, यहाँ पर लिख दिया हमने एट्टी सिक्स और यहाँ पर पॉइंट सिक्स मीटर, और यही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर नाइन का हमारा आंसर। हमें क्या फाइंड करना था, हमें वो फाइंड करना था उसकी डिस्टेंस जिससे हमारा एंगल ऑफ एलिवेशन हो जाएगा इस, इस टावर का सिक्सटी डिग्री। तो इसकी डिस्टेंस कितनी हो गई, इतने पार्ट की कितनी हो गई भैया, एक्स, एक्स कितना आया एट्टी सिक्स पॉइंट सिक्स मीटर। एक बार आंसर को चेक करते हैं।
आंसर है हमारे पास 86.6 मीटर और ये क्वेश्चन हमारा कंप्लीट। अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब यहाँ पे जो क्वेश्चन 10 है ये कह रहा है on a horizontal plane there is a vertical tower with flag pole on the top of the tower. At a point 9 meter away from the foot of the tower, the angle of elevation of the top and bottom of the flagpole are 60 degree, 30 degree respectively. Find the height of the tower and the flagpole mounted on it. देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक हमारे पास क्या है, टावर, ठीक है, उस टावर के ऊपर लगा हुआ है फ्लैग पोल, मतलब क्या हो रहा है, झंडे का डंडा लगा हुआ है, जिस ओके ये लगा हुआ है। At a point 9 metre away from the foot of the tower, मतलब टावर से 9 मीटर दूर हमारा क्या बन रहा है, एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है, angle of elevation of the top of the bottom, top and bottom of the flag pole, मतलब टॉप का जो बन रहा है वो 60 एंगल ऑफ एलिवेशन और जो बॉटम का बन रहा है वो बन रहा है कितना, 30। किसका लिया जा रहा है, ये फ्लैग पोल का लिया जा रहा है, ठीक है, रिस्पेक्टिवली, ठीक है। Find the height of the tower and flag pole mounted on it. बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ईजी है। देखो कैसे, अगर आपने क्वेश्चन नंबर 8 को देखा था और क्वेश्चन नंबर अब, अ, 8 देखा था और क्वेश्चन नंबर 9 देखा था, ठीक है, दोनों ही सेम क्वेश्चन है, 10 भी वैसे ही क्वेश्चन है। इस बार क्या कह रहा है कि भैया देखो ये टावर है, ठीक है, अभी इसमें समझ लो, अभी और अच्छे समझाएंगे। ये टावर है, टावर के ऊपर फ्लैग पोल लगा हुआ है। अब इसकी भी हाइट पूछ ली गई है और इसकी भी हाइट पूछ ली गई है, बस इतना ही अंतर है, बहुत सिंपल है। करने का जो प्रोसेस होगा बिल्कुल वैसा ही होगा जैसा हम लोगों ने पिछले क्वेश्चन को किया है। तो चलो इसका फिगर देखो, तो यहाँ पर क्वेश्चन ने क्या किया है, टावर की बात की, तो ये देखो हमारे पास क्या हो गया, एक टावर हो गया, ठीक है। टावर से 9 मीटर दूर, 9 मीटर दूर हम यहाँ पर बना लेते हैं एक पॉइंट, ये 9 मीटर दूर है, ठीक है, ये पॉइंट, इस पॉइंट से, ठीक है, यहाँ पर एंगल ऑफ एलिवेशन बनेगा। कैसे बनेगा बताते हैं। ये टावर था, इस टावर के ऊपर क्या लगा हुआ है, फ्लैग पोल लगा हुआ है कुछ यहाँ पर, मान लो इतना बड़ा हमारा फ्लैग पोल है, ठीक है, ये। अब यहाँ पर एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है, कैसा बन रहा है देखो, यहाँ कह रहा है angle of elevation top and bottom of the flag pole are 60। Top और बॉटम, देखो टॉप हमारे पास कहाँ पर है, ये है, ठीक है, टॉप एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है हमारे पास, टॉप कितना 60 का बन रहा है, और बॉटम हमारे पास क्या है, ये है, तो यहाँ पर बॉटम का हमारा क्या बनेगा, ये बनेगा, ठीक है। तो टॉप से जो हमारा बन रहा है वो कितना बन रहा है, 60 बन रहा है, और जो हमारे पास ये बन रहा है वो कितना बन रहा है, 30 बन रहा है। इसकी नेमिंग कर देते हैं, तो इसको बोल देते हैं ए, इसको बोल दिया बी, इसको बोल दिया सी और इसको बोल दिया हमने डी बोल दिया, ठीक है। अब हमें क्या करना है, हमें इस पूरे की हाइट बतानी है, ठीक है। फिर से एक बार देख लेते हैं, क्लियर है ना, ये 30 है, 60 है, बिल्कुल सेम क्वेश्चन नंबर, अ, 8 9 की तरह है ये, है ना, 30 60। हमें क्या चाहिए, हमें इस पूरे की हाइट चाहिए, हाइट ऑफ द टावर, इस टावर की भी हाइट चाहिए, ठीक है। और हमें क्या चाहिए, and, uh, and the flag pole mounted on it, अब इस फ्लैग पोल की भी हाइट चाहिए, ठीक है, ये पूरा चाहिए। तो हम एक काम करते हैं, इसको मान लेते हैं एक्स और इसको मान लेते हैं वाई, ठीक है। अब निकालते हैं, तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इस ट्रायंगल को लेंगे, यहाँ लिखा इन ट्रायंगल, यहाँ कर दिया बी डी और हमने कर दिया सी, ये कर दिया। अब जो हमारे पास ट्रायंगल है बी डी सी, इस ट्रायंगल में रिलेशन बनाओ, ये क्या हो गया, बेस हो गया, ये हो गया परपेंडिकुलर, कब होता है, टेन थीटा में होता है, यहाँ लिख दिया टेन, यहाँ कर दिया theta equals to perpendicular upon base, जो कि होगा B C, B C upon D C. B C हमने क्या लेट किया हुआ है वाई, और जो डी सी है वो हमारे पास है नाइन, तो tan theta equals to y upon nine हो गया। थीटा की जगह पे हम लोग क्या पुट करेंगे, थर्टी डिग्री, यहाँ लिख दिया टेन, यहाँ कर दिया thirty equals to y upon हमने कर दिया नाइन, ठीक है। अब टेन थर्टी डिग्री जो है हमारे पास, इसकी वैल्यू क्या होगी बताओ। टेन थर्टी डिग्री की वैल्यू होती है one by root three, one by root three कर दिया। अब यहाँ पर क्या है, वाई अपॉन नाइन है, तो वाई अपॉन नाइन क्या, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो नाइन ऊपर आ जाएगा, तो नाइन और यहाँ पर लिख दिया okay nine by root three equals to हमने कर दिया यहाँ पर वाई, <clears throat> ये हो गया। अब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो क्या करेंगे कि इसका रूट थ्री का ऊपर भी मल्टीप्लाई कर देते हैं, नीचे भी, तो रूट थ्री इंटू कर दिया हमने रूट थ्री बाई यहाँ पर कर दिया रूट थ्री, तो यहाँ पर आ जाएगा नाइन रूट थ्री और यहाँ पर आ गया हमारे पास थ्री, थ्री से इसे कैंसिल करेंगे तो थ्री थ्री इज़ नाइन, तो थ्री रूट थ्री आ गया वाई। तो हमें क्या मिल गया वाई, वाई यहाँ पर हमें मिला है थ्री और रूट थ्री मिल गया, ठीक है। वाई इक्वल्स टू क्या मिल गया, थ्री रूट थ्री मिल गया। ये सॉल्व करना समझ में आया, ठीक है। तो इतनी बात क्लियर होगी, वाई तो हमने फाइंड कर लिया। चलो अब बात क्या आती है कि हम लोग अब क्या फाइंड कर सकते हैं। अब हम लोग फाइंड करते हैं इसकी वैल्यू। ये क्या है हमारे पास, फ्लैग का आ, वो है, पोल है, ठीक है। अब इसको कैसे फाइंड करेंगे, तो इसको फाइंड करने के लिए हमें लेना पड़ेगा पूरा ट्रायंगल ए डी सी, ये पूरा ट्रायंगल हमें लेना पड़ेगा, ठीक है। अब ये वाला ट्रायंगल कैसे लेंगे उसको भी ज़रा देख लो। यहाँ पर हम कर देते हैं, ओके एक काम करते हैं, यहाँ पर थ्री इंटू रूट थ्री है ना, इसको पूरी तरह हम लोग सॉल्व भी कर सकते हैं, तो चलो पहले सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ लिखा y equals to three into root three की वैल्यू क्या होती है, वन पॉइंट सेवन थ्री टू होती है। अब जब इसको हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो मल्टीप्लाई करने में हमें क्या मिल जाएगा, ओके सेवन थ्री से कर देते हैं, क्यों इतना बड़ा मल्टीप्लाई करें, तो इसका मल्टीप्लाई करने में आ जाएगा हमारे पास five point one nine, five point one nine metre, ठीक है, ये आ जाएगा। अब देखो सेवन पॉइंट थ्री टू से भी कर दोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं, सेवन पॉइंट थ्री से कर दोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं, आपकी मर्जी। तो यहाँ पर आ गया हमारे पास y की वैल्यू, ठीक है। मतलब क्या हो रहा है कि जो पोल की हाइट है वो तो हमने निकाल ली फाइव पॉइंट वन नाइन। अब हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए सिर्फ इसकी फ्लैग पोल चाहिए, मतलब टावर की हाइट निकाली हुई है अभी, अब हमें फ्लैग पोल चाहिए, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग क्या करने वाले हैं, इस पूरे ट्रायंगल को लेंगे, ए सी डी को लेंगे। तो इसके लिए हमें ये पूरी डिस्टेंस चाहिए होगी। तो ये डिस्टेंस कैसे मिलेगी, जब हम लोग एक्स को प्लस कर देंगे फाइव पॉइंट नाइन में, वन नाइन में, इसमें तब मिलेगी, ठीक है। तो चलो इसको करने के लिए लेते हैं नेक्स्ट पेज।
तो इसमें अभी थोड़ी जगह है, तो यहाँ पे लिखा इन ट्रायंगल, हमने यहाँ पर ट्रायंगल ले लिया है ए सी डी को, ठीक है। ए सी डी जो हमारे पास ट्रायंगल है, इस ट्रायंगल में हम लोग क्या यूज़ करेंगे, टेन थीटा। फिर से यहाँ लिखा tan theta equals to okay base perpendicular, perpendicular हो जाएगा इस बार ए सी और अपॉन हो जाएगा यहाँ पर डी सी। अगर कोई डाउट है तो कमेंट करके पूछो। जो ए सी की वैल्यू होगी वो होगी x plus five point one nine, five point one nine, और जो डी सी है उसकी जो वैल्यू होगी वो होगी नाइन, ठीक है। अब टेन थीटा है, थीटा की जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, सिक्सटी लिख सकते हैं। टेन यहाँ पर कर दिया हमने सिक्सटी इक्वल्स टू, यहाँ कर दिया हमने एक्स प्लस फाइव पॉइंट, यहाँ कर दिया हमने वन नाइन और डिवाइड में कर दिया हमने नाइन। अब टेन सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है, रूट थ्री होती है, तो यहाँ पर लिख दिया हमने रूट थ्री और यहाँ पर यहाँ लिखा x plus five point one nine कर दिया, डिवाइड में आगे हमने कर दिया नाइन, ठीक है। नाइन मल्टी सॉरी डिवाइड में यहाँ चला जाएगा मल्टीप्लाई में, तो यहाँ पर आ गया रूट थ्री इंटू नाइन और यहाँ पर कर दिया x plus five point one nine, ठीक है। अब रूट थ्री की वैल्यू क्या होगी भाई साहब, देखो अभी करते हैं। यहाँ पर हमारे पास नाइन रूट थ्री हो गया, ठीक है, और यहाँ पर आ गया हमारे पास five point one nine, five point one nine है जो, ठीक है। इसको देखो एक सेकेंड, इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं अगर कोई दिक्कत ना हो तो। फाइव पॉइंट वन नाइन को हमने कैसे लिखा था, इसको हमने पहले ये था, इसको जब सॉल्व किया तो हमें ये मिला, तो मतलब है फाइव पॉइंट वन नाइन को हम लोग थ्री रूट थ्री लिख सकते हैं, लिख सकते हैं बिल्कुल। तो हमने यहाँ पे लिखा नाइन रूट थ्री और यहाँ कर दिया equals to x plus three root three कर दिया, थ्री रूट थ्री कर दिया, ठीक है, कोई दिक्कत। ये प्लस का इधर आ जाएगा माइनस का, तो नाइन रूट थ्री, यहाँ हो गया minus three root three equals to हमने कर दिया एक्स। इसको हम लोग सॉल्व कर देंगे तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास सिक्स रूट थ्री और यहाँ पर कर दिया हमने एक्स, तो एक्स इक्वल्स टू हमें क्या मिला, सिक्स रूट थ्री मिल गया, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास एक्स की वैल्यू। अब ये एक्स क्या है भाई साहब, देखो ये एक्स था हमारे पास फ्लैग पोल, ठीक है, जो हमने निकाल लिया, तो यहाँ पर लिख देते हैं flag pole, flag pole equals to है हमारे पास सिक्स रूट थ्री हो गया, ठीक है। अब हमारे पास ये क्या था, ये था हमारे पास टावर था ना, एक सेकंड देख लेते हैं, हाँ टावर है ये, तो इसको लिख दिया हमने टावर जो है, टावर जो है वो निकला हमारे पास five point one nine, five point one nine, ठीक है। अभी इसको हम लोग और भी सॉल्व कर सकते हैं ना, तो इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो six into one point seven three कर देंगे, और जब हम लोग इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो मल्टीप्लाई करने में कितना आ जाएगा, मल्टीप्लाई करने में आ जाएगा हमारे पास वन ज़ीरो पॉइंट थ्री एट, ठीक है, ये हो जाएगा मीटर। ओके, 1.732 होता है, 3 से किया तो ये आ गया, ठीक है। तो यही हो गया क्वेश्चन नंबर हमारा 10 का आंसर। फ्लैग पोल हमें मिल गया है 10.38 और टावर हमें मिल गया 5.19। तो क्वेश्चन नंबर 10 हमारा हो गया है कंप्लीट। क्लियर बिल्कुल। अगर कोई डाउट है कमेंट करके पूछो। इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 10 तक के ही क्वेश्चन करने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ना वो आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे और नेक्स्ट वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। और उससे पहले कमेंट करके ज़रूर बताना कि वीडियो कैसी लगी।